हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देखो यहाँ पहला क्वेश्चन क्या है, एक सेट है। पहला क्वेश्चन का सॉल्यूशन यहाँ पे मुझे पहला क्वेश्चन क्या है, एक सेट है जिस सेट के अंदर दो एलिमेंट है। ध्यान से देखो, एक एलिमेंट ए दिया है और सेकंड एलिमेंट ए दिया है, ठीक है। अभी हमें चेक करना है, हमें पावर सेट फाइंड करने बोला है, इस सेट का पावर सेट फाइंड करने बोला है। तो पहला हम क्या करेंगे, इसका सबसेट्स फाइंड कर देंगे। इसका सबसेट्स क्या आ जाएगा मेरा, subsets of, subsets of A are. तो ए का कितना सबसेट्स मिलेगा, यहाँ पे दो एलिमेंट है। अगर कोई सेट के अंदर एन एलिमेंट्स होता है तब उसका सबसेट्स होता है two to two power the N. यहाँ पे दो एलिमेंट है तब उसका सबसेट्स आएगा मेरा, क्या आएगा, two to two power the two, that means four subsets आएगा। तब पहला इसका सबसेट हम क्या लिखेंगे, phi is the subset of every set. उसके बाद ये एलिमेंट है ये, तो इसको सेट के अंदर रख देंगे, ये भी इसका सबसेट होगा, ठीक है। उसके बाद ये एक सेट है, ये एक एलिमेंट है, तो इसका सबसेट मैंने लिख दूंगा, तब ये क्या आ जाएगा, ये एक सबसेट हो जाएगा, ठीक। उसके बाद मैंने क्या लिखा, यहाँ पे टोटल फोर एलिमेंट्स चाहिए हमें, फोर सबसेट्स मिलेगा। तब यहाँ पे देखो every set is a subset of itself, तो every set is a subset of itself, ठीक। तो इसको मैं लिख देता हूँ, ठीक है, ये इटसेल्फ वाला टर्म है। अभी मुझे power set of A find करना है, पावर सेट ऑफ ए। तो पावर सेट क्या होगा, ए का पावर सेट कितना लिखेंगे हम, हम पावर सेट का डेफिनेशन ये जानते हैं, the power set is the set that contains all subsets of the given set. तो इसको हम कलेक्शन ऑफ सेट में रख देंगे, तब मेरा सबसेट्स क्या है, फाई ए जो भी लिखा था उसका कलेक्शन लिख दे रहा हूँ, ठीक। तो ये मेरा क्या है, बी, और इसको मैं लिख देंगे इटसेल्फ वाला जो था ए, ये वाला मेरा इटसेल्फ वाला था, ठीक। अभी मैं इसको, ये मेरा पावर सेट ऑफ ए हो जाएगा। इस, अगर इसका अंदर जो मुझे पूछा जाता जो इसका नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितना है पावर सेट के अंदर, तो one two three and four. हमें पहला क्वेश्चन यही पूछा था, इफ ए इक्वल्स टू एक सेट के अंदर दो एलिमेंट होगा तब उसका पावर सेट कितना होगा। ये मेरा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा। अभी मैं डिस्कस करेंगे सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या बताया है, थोड़ा ध्यान से देखो। सेकंड क्वेश्चन क्या बोला है, सेकंड क्वेश्चन बोला है if R is the set of real numbers. R कौन सा नंबर है, आर रियल नंबर का सेट है, ठीक है। Q is the set of rational number. हमें फाइंड करना है आर माइनस क्यू। हम जानते हैं since set of real numbers, since set of real numbers contains a set of rational numbers and a set of irrational numbers. तो अभी यहाँ पे हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है, आर माइनस क्यू क्या आएगा, आर माइनस क्यू, ये डिफरेंस ऑफ टू सेट्स का अगर मैंने कंसेप्ट यूज कर दूं, आर में जो एलिमेंट है यहाँ पे देखो आर माइनस क्यू लिखा हूँ, तब ये कौन सा नंबर आएगा, मेरा रियल नंबर्स क्या होता है, real numbers, set of real numbers contains Contain set of rational numbers and a set of irrational numbers. तब मेरा आर माइनस क्यू जब मैं लिखेंगे उसको क्या लिखेंगे, ये सेट ऑफ, तो इसको क्या लिखेंगे, सेट ऑफ कौन सा आ जाएगा number, irrational numbers, irrational numbers, ठीक, इरेशनल, इरेशनल नंबर्स आ जाएगा, ठीक है। इरेशनल नेचुरल नंबर किसको बोलते हैं, जो नंबर को हम पी बाई क्यू फॉर्मेट में लिख सकते हैं, और पी और क्यू क्या होगा, इंटीजर्स होगा, और Q not equals to zero होगा, वो मेरा रैशनल है, ठीक है। उसका अपोजिट सेंस में हमने लिख दिया सेट ऑफ इरेशनल, जो पी बाई क्यू फॉर्मेट में एक्सप्रेस किया नहीं जा सकता है, ठीक है, वो नंबर मेरा इरेशनल नंबर है। तो यहाँ ये था मेरा सेकंड क्वेश्चन, ठीक है। अभी मैं डिस्कस करेंगे थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में क्या बोला है, थोड़ा ध्यान से देखो। थर्ड क्वेश्चन में मैंने बोला है एक सेट है जिसमें, जिसमें तुम्हारा फाइव एलिमेंट्स है। यहाँ देखो nine ten eleven twelve thirteen इतना एलिमेंट्स है। अभी हमें एक फंक्शन डिफाइंड है एफ ए से एन में डिफाइंड है, be defined by F N क्या है, एफ एन क्या है, the highest prime factor of N, find the range of F, find the range of F. अभी देखो जो एफ एन का जो कलेक्शन होगा वो क्या होगा, highest prime factor of N. तो हमें क्या फाइंड करना है, we will find the highest prime factors of all the elements of the given set by factorising them into prime factors. अभी देखो इस सेट के अंदर क्या क्या एलिमेंट था, नाइन था, इस सेट के अंदर नाइन एक एलिमेंट्स था। इसको मैं अगर इस तरह से लिखता हूँ, इसको can I write one into three into three, can I write, ठीक है। तब इसमें हाईएस्ट प्राइम फैक्टर क्या है मेरा, थ्री है, थ्री को दो बार आया है उसको एक बार काउंट करना है, ठीक है। प्राइम फैक्टर मेरा यहाँ पे थ्री मिल गया। इस तरह से मैंने टेन का फाइंड करेंगे, टेन का फाइंड करेंगे, मैं लिख सकता हूँ टेन को इस तरीके से one into two into five, ठीक। इसका हाईएस्ट प्राइम फैक्टर कितना है मेरा, फाइव है, हाईएस्ट प्राइम फैक्टर फाइव है। अब इलेवन, इलेवन तो एक प्राइम नंबर है, तो इसको मैंने इस तरह से लिखता हूँ वन इंटू इलेवन, यहाँ पे इसका प्राइम फैक्टर क्या आएगा मेरा, मैं इसको लिख सकता हूँ इलेवन हाईएस्ट प्राइम फैक्टर। उसके बाद क्या है ट्वेल्व, क्या है ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व को हम क्या लिख सकते हैं, ट्वेल्व को हम इस तरह से लिख सकते हैं one into two into two into three. देखो यहाँ पे टू थ्री क्या है, प्राइम नंबर से, इसका हाईएस्ट प्राइम फैक्टर क्या है मेरा, थ्री है। अभी इसी तरह से मैंने थर्टीन को अगर लिख देंगे, थर्टीन को अगर लिख देंगे तब किसको लिखेंगे वन इंटू थर्टीन अगर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे highest prime factor one is not a prime number, तो यहाँ thirteen is a highest prime factor. तो अभी मुझे क्या है, इसका जो कलेक्शन होगा, इसका जो कलेक्शन होगा वही मेरा रेंज हो जाएगा, इसका जो कलेक्शन होगा वही मेरा रेंज हो जाएगा। अगर मैं फंक्शन को डिफाइन करने चाहें, अगर मैं फंक्शन को डिफाइन कर, करता हूँ तब इसको कैसे लिखेंगे, थोड़ा देखो ध्यान से।
यहाँ पे मैं फंक्शन को अगर डिफाइन करेंगे, फंक्शन को अगर मैं डिफाइन करूँगा तो इसको कैसे लिखेंगे, देखो सेट के अंदर मैंने लिख देंगे। तब इसका फर्स्ट एलिमेंट जो ए का अंदर जो फर्स्ट एलिमेंट था वो था मेरा नाइन था, वो मेरा नाइन था, तो इसको मैं नाइन लिख दिया, ठीक है। अभी इसका जो हाईएस्ट प्राइम फैक्टर कितना मिला था, थ्री मिला था, तो मैंने थ्री कर दिया, ठीक है। ये एन है, ये एफ एन हो गया। अभी फिर मैं इसको लिखता हूँ, सेकंड एलिमेंट क्या था मेरा, टेन था, सेकंड एलिमेंट क्या था मेरा, टेन था, इसका हाईएस्ट प्राइम फैक्टर कितना है मेरा, फाइव है। तो इसी तरीके से इलेवन का, इलेवन ये थर्ड एलिमेंट था मेरा, इसका हाईएस्ट प्राइम फैक्टर कितना है मेरा, इलेवन है, इसको ऑर्डर पेयर्स में लिख दिया। उसके बाद ट्वेल्व का हाईएस्ट प्राइम फैक्टर कितना आएगा मेरा, थ्री आएगा। उसके बाद लास्ट एलिमेंट जो थर्टीन था उसका प्राइम फैक्टर कितना आएगा, थर्टीन आएगा। अभी हमें बताओ, अभी हम बता सकते हैं इसका डोमेन क्या लिखा जाता है, जो फर्स्ट कंपोनेंट का जो कलेक्शन होता है वो है मेरा डोमेन, और रेंज क्या होता है, जो सेकंड कंपोनेंट का कलेक्शन। देखो यहाँ पे सेकंड कंपोनेंट क्या है, थ्री है, फाइव है, इलेवन है, थ्री है, फिर थर्टीन है। थ्री दो बार काउंट हुआ है तो उसको एक बार काउंट करना है। तो रेंज ऑफ एफ हमें क्या फाइंड करना था, हमें रेंज फाइंड करना था। रेंज ऑफ एफ तो क्या आ जाएगा मेरा, रेंज ऑफ एफ कितना आ जाएगा, थ्री आएगा। सेकंड कंपोनेंट ऑर्डर पेयर का जो सेकंड कंपोनेंट है उसका कलेक्शन लिख दो, थ्री फाइव। देखो यहाँ पे थ्री टू टाइम्स है, एक बार काउंट करो। All of you know elements of the sets are not repeated. तभी क्या होगा, थ्री थ्री को एक बार लिखा, थ्री फाइव इलेवन थर्टीन, ठीक है। इस ये मेरा क्या है, थर्ड क्वेश्चन का आंसर हमें मिल गया। अभी मैं डिस्कस करेंगे फोर्थ क्वेश्चन। अभी मैं अभी मेरा जो फोर्थ क्वेश्चन है एक रोस्टर फॉर्म में दिया है, एक सेट को डिस्क्राइब किया गया है रोस्टर फॉर्म में, one three seven, one three seven, fifteen, fifteen, thirty one और क्या है मेरा sixty three, thirty one sixty three. ये मेरा रोस्टर फॉर्म है, इसको हमें सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। ये रोस्टर फॉर्म इसीलिए है, दो एलिमेंट के दरमियान अगर कॉमा से सेपरेट किया जाता है, और देखो ये कर्ली ब्रेस का अंदर ही है, तब ये मेरा रोस्टर फॉर्म में गिवन है। हमें सेट बिल्डर फॉर्म में फाइंड करना है। तब सेट बिल्डर फॉर्म में हम इसको अगर लिखेंगे तब कैसे लिखेंगे, देखो इसको अगर मैं इस तरह से ब्रेक कर देता हूँ थोड़ा समझ में आ जाएगा, ताकि वन को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ two to two power the one minus of one, और थ्री को मैंने क्या लिख सकता हूँ, थ्री को थोड़ा ध्यान से देखना, two to two power the two minus of one, और सेवन को मैं क्या लिख सकता हूँ, two to two power the three मतलब eight minus one, so it become seven. तो इसको मैं क्या लिखेंगे, फिफ्टीन को two to two power the four minus one, sixteen minus one, so it becomes fifteen. तो अभी देखो इसको मैं लिख दिया two to two power the five minus one, thirty two minus one, it becomes thirty one, so it becomes two to two power the six मतलब सिक्सटी फोर, सिक्स।
अभी मैंने 63 को क्या लिखेंगे, two to power the six minus one, ठीक है। तो अगर मैं इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे, इसको सेट बिल्डर फॉर्म में मुझे अगर लिखना है तब हम क्या लिखेंगे, सेट बिल्डर फॉर्म मुझे लिखना है, ये जो सेट गिवन है इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। तो इसको लिखेंगे हम collection of x such that, such that x equals to क्या लिखेंगे, देखो सभी का बेस सेम है, टू टू टू, यहाँ पे दे चेक करो टू, ये जो है two to power the one, two to power the two, two to power the three, two to power the four, two to power the five, two to power the six. तब इसको हम लिखेंगे two to power the n minus one, where, where क्या लिखेंगे हम, where n belongs to natural number, n belongs to natural number and n कहाँ से कहाँ तक रहेगा, one less than equals to n less than equals to six, ठीक है। ये मेरा सेट बिल्डर फॉर्म में हो गया। अभी मैं डिस्कस करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन, अभी मैं डिस्कस करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन का मुझे क्या बोले हैं, वेन डायग्राम ड्रॉ करने के लिए बोले हैं, वेन डायग्राम ड्रॉ करने के लिए बोले हैं। तो अभी देखो पहला क्वेश्चन क्या था, A union, A union C intersection of B, intersection of B, इसका मुझे वेन डायग्राम ड्रॉ करना है, इसका मुझे वेन डायग्राम ड्रॉ करना है। तब कैसे करेंगे, देखो ध्यान से यहाँ पे, so can I write this is A, this is B, ठीक, ए है मेरा this part and this is B है, और ये मेरा ए है, ये मेरा ए है, ठीक, बी, और ये जो सी है, सी एक सेट है, देखो यहाँ पे ये मेरा सी सेट है, ठीक है। अभी हमें चेक करना A union C, A union C मतलब यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक मेरा ए यूनियन सी है। तब बी का कितना पोर्शन इंटरसेक्शन, बी का कितना पोर्शन ए यूनियन सी का अंदर आ गया है, वो मुझे चेक करना है। देखो यहाँ पे बी का यही पोर्शन मेरा अंदर आ गया है, चेक करो ध्यान से, बी का इतना ही पोर्शन अंदर आया, ये मेरा रिक्वायर्ड रीजन हो जाएगा, ठीक है, ये मेरा रिक्वायर्ड रीजन हो जाएगा। बी का कितना पोर्शन ए यूनियन सी का अंदर आ गया है, ये मेरा फर्स्ट माने फिफ्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। अभी सेकंड पार्ट क्या था, सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट था A complement, A complement intersection B intersection C complement. इसको अगर रीअरेंज करके लिख दूंगा मैं, A complement intersection of C complement intersection of B, तो इसको हम क्या लिखेंगे, डी मॉर्गन्स लॉ से क्या लिखेंगे, ए यूनियन सी का होल कम्प्लीमेंट है इंटरसेक्शन ऑफ बी। तब यहाँ पे इसका रीजन कैसे फाइंड करेंगे, थोड़ा ध्यान से देखो।
ये मेरा सेट ए है, ये मेरा सेट ए है, ये मेरा सेट बी है, ठीक है, ये सेट ए है, ये मेरा सेट बी है। अभी मैं डिस्कस करें सेट सी, सी एक सेट सी लेंगे तो ये मेरा सेट सी है। अभी हम देखो ए यूनियन सी का होल कॉम्प्लीमेंट, मतलब ए यूनियन सी यहाँ से लेकर यहाँ तक, ए यूनियन सी मतलब इस एरिया ए है मेरा, ये मेरा सी है, ए यूनियन सी का होल कॉम्प्लीमेंट, ठीक, ए यूनियन सी का होल कॉम्प्लीमेंट मतलब इसका बाहर का एरिया इंटरसेक्शन बी, तब बी के साथ में ए यूनियन सी तो ये पूरा बाहर का एरिया हो जाएगा, ए यूनियन सी को छोड़कर पूरा बाहर का एरिया हो जाएगा। तब इसका कॉमन पार्ट कौन सा रहेगा बी के साथ में, देखो ताहले मेरा कॉमन पार्ट ये वाला पार्ट मेरा आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये वाला पार्ट मेरा आंसर आ जाएगा। अभी मैं डिस्कस करेंगे लास्ट क्वेश्चन, अभी मैं डिस्कस कर, अभी देखो लास्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, solve three x minus one divided by two x greater equals to one using wavy curve method. अभी हमें क्या करना है, एक्स पॉजिटिव है कि नेगेटिव हमें नहीं पता है, तो इसीलिए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इसको सॉल्व कैसे फाइंड करेंगे, इसका सॉल्यूशन मुझे फाइंड करना है। So can I write three x minus one whole divided by two x minus of one greater equals to zero, इसको लेफ्ट हैंड साइड में लिख दो वन को, ठीक है। ये मेरा रूल था वेवी कर्व मेथड का रूल। तो इसको एलसीएम ले लेंगे तब कितना आएगा, three x minus one divided by कितना आया टू एक्स, इसको एलसीएम लेंगे three x minus one minus two x whole divided by मेरा टू एक्स हो जाएगा, तब ये क्या आएगा greater than equals to zero. So finally we can write ये कितना आएगा three x minus two x, so it becomes x, x minus one divided by इसको टू एक्स को मैंने एक्स लिख दिया, ग्रेटर इक्वल्स टू जीरो, ठीक है, टू को इधर मल्टीप्लाई कर दिया, तो पॉजिटिव नंबर है उसको हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी हमें इसका सॉल्यूशन फाइंड करना है, अभी हम इसको सॉल्यूशन फाइंड करना है। देखो यहाँ पे जो फैक्टर मिलेगा थोड़ा ध्यान से देखना, x इक्वल्स टू जीरो एक फैक्टर ये आएगा मेरा x इक्वल्स टू जीरो, इस पॉइंट को मैंने रियल लाइन पे प्लॉट कर दिया, और x minus one equals to zero करेंगे तो तब x इक्वल्स टू वन आएगा एक factor, x equals to one आएगा, तो रियल लाइन पे यहाँ प्लॉट कर दिया, ठीक है। अभी देखो मैं राइट हैंड साइड में क्या लिखना पड़ता है, ये प्लस, उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड में मुझे जाना है ऑल्टरनेटिव साइन से प्लस, उसके बाद क्या आएगा माइनस, उसके बाद क्या आएगा मेरा प्लस आएगा। तो what is the required solution, अभी देखो ग्रेटर इक्वल्स टू जीरो है, तब इसका सॉल्यूशन क्या आएगा, x belongs to required solution आएगा, पॉजिटिव है ना ये, देखो माइनस इन्फिनिटी से जीरो, माइनस इन्फिनिटी से जीरो, देखो यहाँ पे एक्स नीचे बैठा हुआ है, तो एक्स इक्वल्स टू मैंने जीरो लिया था, ये जो फैक्टर सभी का फैक्टर जो find x minus one equals to zero करेंगे तो वहाँ से मुझे वन आ जाएगा, उसके बाद रियल लाइन के ऊपर उसको प्लॉट करना है हमें, ठीक है। तब यहाँ पे देखो तब एक्स जीरो है, तब एक्स अगर जीरो को मैं इंक्लूड कर देंगे तब अनडिफाइंड हो जाएगा। देखो यहाँ पे इक्वल्स टू जीरो है, लेकिन यहाँ पे क्या करना है, जीरो को इंक्लूड नहीं करना है, क्योंकि ये देखो ये कितना आएगा सॉल्यूशन मेरा माइनस इन्फिनिटिव से कितना आएगा जीरो। सॉल्यूशन मेरा एग्जिस्ट कहाँ पर करेगा, यहाँ पे माइनस इन्फिनिटिव से जीरो तक आएगा, जीरो को ओपन इंटरवल क्योंकि जीरो नीचे है। अगर मैंने यहाँ पे लेफ्ट ओपन राइट क्लोज कर दिया तब जीरो इंक्लूड कर दिया तो something divide by zero so it becomes undefined हो जाएगा, इसीलिए इसको माइनस इन्फिनिटी से जीरो यूनियन ऑफ। और एक सॉल्यूशन कहाँ पे बचेगा, यहाँ पे वन से इन्फिनिटिव। अगर मैं वन पुट करेंगे एक्स का जगह पर वन तब क्लोज इंटरवल वन लेंगे क्योंकि लेफ्ट क्लोज राइट ओपन, तब एक्स के जगह पर अगर मैं वन लेंगे वन माइनस वन जीरो, लेकिन इक्वल टू जीरो है यहाँ पे, ठीक है। तब मैं इसको क्या करेंगे, क्लोज इंटरवल वन से इन्फिनिटिव, वन से infinitive. This is your required answer, this is your required answer. This is all about today's video. Thank you so much for watching this video.